Hello friends, welcome back to my channel the way of life with Pooja.
Gonna keep it low key, keep it softly spoken, with no strings tying you to me.
आज मैं आपके लिए लेके आई हूँ कुछ amazing से फेस पैक जो आपकी स्किन केयर करने में हेल्प करेंगे, आपके कलर कॉम्प्लेक्शन को भी fair करने में हेल्प करेंगे।
Happy in your company with no emotion, cause my love deserves to.
तो वीडियो स्टार्ट करने से पहले मैं आपसे कर रही हूँ एक रिक्वेस्ट, अगर आपने मेरे चैनल को अब तक subscribe नहीं किया है तो please मेरे चैनल को subscribe करें और वीडियो को एंड तक ज़रूर देखें और वीडियो को लाइक ज़रूर करें, अपने फ्रेंड्स के साथ share करें और video कैसा लगा है ये ज़रूर comment करें।
I never wanna look at a house in the garden. I never wanna lock you down. I know you're not mine, it's just my turn, but we can still have fun for now.
Start करते हैं अपना वीडियो। इस वाले फेस पैक को बनाने के लिए हमें चाहिए है वन टेबल स्पून बेसन। ज़्यादा फाइन बेसन का यूज़ ना करें, थोड़ा मोटा हो तो वो अच्छा रहेगा। वन टेबल स्पून हमें चाहिए है fresh lemon juice,
We're gonna keep it low.
half tablespoon turmeric powder.
We're gonna keep it
Rose water हम डालेंगे अपनी रिक्वायरमेंट के हिसाब से, जितनी रिक्वायरमेंट है उतना रोज़ वाटर मिक्स करके सारी चीज़ों को हम मिलाएंगे। मिलाने के बाद हम बनाएंगे एक स्मूथ पेस्ट। बेसन से हमारी स्किन में ग्लो आता है, स्किन एजिंग की प्रॉब्लम भी दूर होती है और फेस की अनवांटेड हेयर्स को भी रिमूव करने में बेसन हमारी हेल्प करता है। अब हमारा पेस्ट अच्छे से तैयार हो चुका है अप्लाई करने के लिए। अब मैं इसको अप्लाई करूंगी। ये फेस पैक उन लोगों के लिए बहुत ही ज़्यादा फ़ायदेमंद है जिनका कलर कॉम्प्लेक्शन थोड़ा डल है। ये वाला फेस पैक लगाने से उनके कलर कॉम्प्लेक्शन में काफ़ी डिफरेंस आएगा। इस पैक में मैंने टर्मरिक पाउडर का भी यूज़ किया है। टर्मरिक पाउडर हर तरह की स्किन पर सूट करती है और इसमें एंटीऑक्सीडेंट और एंटीबैक्टीरियल गुण होते हैं जो आपकी स्किन के लिए बहुत ही अच्छे होते हैं। साथ ही पिंपल की प्रॉब्लम को भी दूर करती है टर्मरिक। अगर आपको पिंपल की प्रॉब्लम है तो इसे अपने फेस पे ज़रूर लगाएं। पूरे फेस पे अच्छे से लगाने के बाद इसको हमको छोड़ना है 15 टू 20 मिनट्स के लिए, जब तक ये ड्राई नहीं हो जाता है। ये वाला फेस पैक बहुत ही ज़्यादा इफेक्टिव है, एक बार ज़रूर ट्राई करके देखें। 15 मिनट्स हो चुके हैं, मेरा फेस पैक पूरी तरह से ड्राई हो चुका है। अब गुनगुने पानी से फेस को वॉश करना है। रिजल्ट आप खुद देखेंगे जब आप अपने ऊपर अप्लाई करेंगे ये वाला फेस पैक। इस वाले पैक को आप वीकली टू टाइम्स यूज़ कर सकते हैं। अब चलते हैं हम नेक्स्ट डीआईवाई पे, नेक्स्ट वाला फेस पैक बनाते हैं। इसके लिए मैंने लिया है one tablespoon lemon juice, three tablespoon लेना है कच्चा दूध यानी कि रॉ मिल्क,
We're gonna keep it
वन पिंच लेना है टर्मरिक पाउडर। उसके बाद हम लेंगे one table spoon honey. Honey में ब्लीचिंग क्वालिटी होती है जो कॉम्प्लेक्शन को ब्राइट करने में, डार्क स्पॉट को रिमूव करने में हेल्प करती है, स्किन को मॉइस्चर देती है। अच्छे से मिक्स करने के बाद ये तैयार है अप्लाई करने के लिए। इसको अप्लाई करने के लिए आप ब्रश का भी यूज़ कर सकते हो। अगर आपके पास कॉटन बॉल है तो कॉटन बॉल की हेल्प से अपने फेस पे अप्लाई कर सकते हैं। मेरे पास फेस पैक लगाने वाला ब्रश है तो मैं उसकी हेल्प से ये वाला पैक अप्लाई करूँगी। पूरे फेस पे इसको अच्छे से अप्लाई करेंगे। उसके बाद हम इसको छोड़ देंगे 15 टू 20 मिनट के लिए, जब तक कि ये ड्राई नहीं हो जाता है। जब ये पैक ड्राई हो जाएगा, उसके बाद गुनगुने पानी से इसको हल्के हाथों से मसाज करके रिमूव करना है। उसके बाद इफ़ेक्ट आप खुद ही देखिए कितना अच्छा फेस पे ग्लो आता है। इस पैक को भी आप वीकली टू या थ्री टाइम यूज़ कर सकते हैं। अब चलते हैं नेक्स्ट डीआईवाई पे, नेक्स्ट वाले फेस पैक पे। इस फेस पैक को बनाने के लिए मैंने लिया है टू स्पून टमाटो पल्प। इसको मैंने ग्रेटर की हेल्प से निकाला था। टमाटो को हम खाने के साथ साथ अपने फेस पे लगाने में भी यूज़ कर सकते हैं। और मैंने इसमें ऐड किया है वन टेबल स्पून हनी। दोनों चीज़ों को मिला के मिक्स करेंगे। फ्रेंड्स, टमाटो में लाइकोपीन होता है, जो अल्ट्रावायलेट रेज के साइड इफ़ेक्ट को कम करता है। अगर आपकी स्किन डल हो गई है तो इसको लगाने के बाद आपकी स्किन ग्लो करती है। इस तरह के घरेलू पैक बना के आप अपने घर में ही रह के स्किन केयर कर सकते हैं। ये वाला पैक भी अब रेडी हो गया है अप्लाई करने के लिए। तो मैं इसको अप्लाई करके दिखा रही हूँ आपको। इसको अच्छे से पूरे फेस पे अप्लाई करें और इसको भी 15 टू 20 मिनट्स तक लगा के छोड़ दें। इसका भी रिज़ल्ट बहुत अच्छा आता है, एक बार ज़रूर ट्राई करें। हमारी किचन में ही बहुत सारी ऐसी चीज़ें होती हैं जिनसे हम अपनी स्किन केयर कर सकते हैं, बस हमें थोड़ी सी नॉलेज की ज़रूरत है। ड्राई होने के बाद नॉर्मल वाटर से अपने फेस को वॉश कर लें। ये वाले पैक कोई भी साइड इफ़ेक्ट नहीं करते हैं, हम कभी भी अप्लाई कर सकते हैं। अब चलते हैं अगले डीआईवाई पे, अगले फेस मास्क को बनाने के लिए। इस वाले मास्क को बनाने के लिए मैंने लिया है one table spoon milk powder. Half tea spoon मैंने यूज़ किया है इसमें आलमंड ऑयल। आलमंड ऑयल अगर आपके पास नहीं है तो आप ऑलिव ऑयल भी यूज़ कर सकते हैं इसकी जगह पे। आपके पास ऑलिव ऑयल भी नहीं है तो आप कोकोनट का वर्जिन ऑयल भी यूज़ कर सकते हैं। वन टेबल स्पून हनी इसमें ऐड करेंगे। हनी हमारे फेस को नेचुरल तरीके से ब्लीच करता है, साथ ही साथ हमारी स्किन को मॉइस्चर देता है। लास्ट में अब हम इसमें ऐड करेंगे fresh lemon juice one table spoon. Lemon face के एक्स्ट्रा ऑयल को रिमूव करता है, स्किन को क्लीन करता है, कॉम्प्लेक्शन को भी फेयर करने में हमारी हेल्प करता है। सारी चीज़ों को हम अच्छे से मिक्स करेंगे। अब हम इसमें ऐड करेंगे थोड़ा सा रोज़ वाटर ताकि ये प्रॉपरली अच्छे से मिक्स हो जाए।
रोज़ वाटर हमारी स्किन को टाइट करके हाइड्रेट करता है। ये वाला फेस पैक भी बहुत ही ज़्यादा अमेजिंग है, इसके बहुत ही अच्छे रिज़ल्ट आते हैं। एक बार आप इसे भी ज़रूर ट्राई करें। पैक अब पूरी तरह से रेडी है अप्लाई करने के लिए। मैं इसको अप्लाई कर रही हूँ। पूरे फेस पे इसको इवनली लगा लेंगे, उसके बाद हम इसको छोड़ देंगे ड्राई होने के लिए अप्रॉक्स 15 टू 20 मिनट के लिए। मैंने इसमें आलमंड ऑयल का यूज़ किया था। आलमंड ऑयल में विटामिन ई होता है जो हमारी स्किन के लिए बहुत ही अच्छा होता है। ड्राई होने के बाद इसको हम नॉर्मल वाटर से वॉश कर लेंगे। इस वाले पैक को भी आप वीक में टू या थ्री टाइम अप्लाई कर सकते हैं। ये वाले फेस पैक बहुत ही ज़्यादा अमेजिंग है, आप अपने घर में एक बार ज़रूर ट्राई करें। I hope आज का मेरा वीडियो आपको अच्छा लगा हो और आपको अच्छा लगा है तो प्लीज़ मेरे वीडियो को लाइक करें। तो फ्रेंड्स, मिलते हैं हम अपने अगले वीडियो में, तब तक के लिए take care and bye bye.